Hi friends, मैं Pavinder Khari. फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम है GRENKE Chess Classic टूर्नामेंट की। यहाँ सिक्स्थ राउंड में मुकाबला Magnus Carlsen और Richard Rapport के बीच में खेला गया था। शुरू करता हूँ इस गेम को। डी फोर के साथ यहाँ Magnus Carlsen ने शुरू किया। नाइट एफ सिक्स का रिप्लाई यहाँ Richard Rapport का आया। सी फोर हुआ, then E six, knight F three, then C five, okay, D five pawn आगे पुश कर दिया है, देन डी सिक्स, तो नाइट सी थ्री स्क्वायर पर E takes D five, C takes D five, ठीक है। देन हुआ जी सिक्स, तो एच थ्री बिशप आया जी सेवन स्क्वायर पर, देन हुआ ई फोर और इसके बाद यहाँ ब्लैक का आया कैसल, बिशप आया ई थ्री स्क्वायर पर from Magnus Carlsen, then rook आया ई एट स्क्वायर पर, नाइट डी टू, देन हुआ A six, A four, then हुआ knight takes E four. Friends, ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग हो जाता है। और वैसे नाइट टेक्स ई फोर ही खेला जाएगा, देन एफ फाइव उसी नाइट पर अटैक है। और आप यहाँ Magnus Carlsen की जो प्रॉब्लम है उसे समझिए, यहाँ अभी तक उन्होंने कैसल नहीं किया है, तो पहले तो नाइट पर अटैक है और मान लेते हैं कि अगर इस नाइट को कहीं भी बचाया जाए, सपोज वापस सी थ्री स्क्वायर पर, देन अगला मूव एफ फोर का ही होगा और जो मटेरियल यहाँ पर ब्लैक ने दिया है वो उन्हें सूद समेत वापस मिल जाएगा। खैर चलते हैं आप वापस गेम पर। बिशप ई टू की ऑप्शन को पहले यहाँ पर व्हाइट ने चुना। Magnus Carlsen ने कहा कि ठीक है, जो हो चुका है होने दो, एफ टेक्स ई फोर और एक पॉन का लॉस हो जाता है ऐसा करने के बाद, I think so. Well, knight गया सी फोर स्क्वायर पर, देन हुआ ए फाइव और मुझे नहीं लगता यहाँ बहुत ज़्यादा इश्यूज होने वाले थे इसके साथ। खैर बिशप गया एफ फोर स्क्वायर पर और अब इश्यूज बिल्कुल क्लियर नजर आ रहे हैं यहाँ डी सिक्स पॉन पर, तो बिशप एफ एट से इसका डिफेंस करना ही पड़ा। रुक गया ई थ्री स्क्वायर पर और फ्रेंड्स रुक का ई थ्री स्क्वायर पर आना क्या गारंटी है कि ई पॉन अब होना ही नहीं है अभी तो आगे कुछ, मेरी गलती है। नाइट ए सिक्स के ऑप्शन को पहले यहाँ ब्लैक ने चुना और यहाँ से ये नाइट कहाँ जाएगा ये बिल्कुल क्लियर है, थोड़ा एडवांस पोजीशन हो जाती है, लेकिन Magnus Carlsen ने अब कहीं जाकर कैसल किया move number seventy eight. Well, knight B four, तो क्वीन गई डी टू स्क्वायर पर और यहाँ क्वीन बिशप बैटरी, देखते हैं क्या रंग लाएगी। बी सिक्स, देन हुआ रुक जी थ्री और रुक रख दिया है क्वीन किंग के सामने और ऑब्वियस है एच पॉन पुश जैसे मूव यहाँ वर्क करने वाले हैं या नहीं करने वाले, बिशप को मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा ये देखने वाली बात होगी। रुक ए सेवन के ऑप्शन को पहले यहाँ ब्लैक ने चुना, देन हुआ ए एच फोर जैसा उम्मीद थी, क्योंकि गेम भी देख चुका हूँ इसलिए अंदाजा है। रुक एफ सेवन हुआ और यहाँ बना बिशप पर, नहीं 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 बिशप पर कोई अटैक नहीं है। खैर इस पॉइंट पर शायद एच फाइव अभी भी किया जा सकता था, मेरे ख्याल से कर देना चाहिए था क्या, शायद कर देना चाहिए था, लेकिन यहाँ बिशप जी फाइव के ऑप्शन को पहले चुना गया और उन्होंने यानी Magnus Carlsen ने रापोर्ट की क्वीन पर अटैक बनाया। तो बिशप ई सेवन, बिशप बीच में लगा, then bishop takes E seven, queen takes E seven, then हुआ एच फाइव, जो उम्मीद थी वही होना ही था। बिशप आया एफ फाइव स्क्वायर पर और बिशप आ चुका है बिल्कुल सही स्क्वायर, स्क्वायर पर, और अब ज़्यादा प्रॉब्लम होगी क्या, बिशप जी फोर, पहले ही बिशप एक्सचेंज कर लो, bishop takes g four, rook takes g four, और इसके बाद क्या किया जाए, रुक एफ सिक्स एक ऑप्शन है, बिल्कुल है, लेकिन रुक जी सेवन के ऑप्शन को रापोर्ट ने चुना। ऑप्शन ये भी अच्छी है, इतनी बुरी बिल्कुल नहीं है, लेकिन रुक ई वन और आने वाले समय में क्या इस पॉन पर किसी भी तरह का प्रेशर बन सकता है वो देखेंगे। खैर फ्रेंड्स, जो भी हो, ब्लैक यहाँ अपने क्वीन को डी सेवन स्क्वायर पर ले जाकर रुक पर थोड़ा प्रेशर बनाने की कोशिश कर सकता था, लेकिन यहाँ खेला गया जी टेक्स एच फाइव। ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग हो जाता है। जी टेक्स एच फाइव होने के बाद रुक टेक्स ई फोर और यहाँ डायरेक्टली क्वीन और उसके बाद रुक तक अटैक जाता है। पॉन फॉर पॉन वाली कंडीशन है क्योंकि क्वीन से दो बार रुक लिए, दो डबल रुक लिए जा सकते हैं। Queen takes e four, rook takes e four, rook takes e four, queen sacrifice in some terms कही जा सकते हैं कि हाँ, लेकिन दो रुक मिल चुके हैं और यहाँ ये डी सिक्स पॉन भी मिल चुका है कार्लसन को। नाइट टेक्स डी सिक्स की ऑप्शन को पहले यहाँ कार्लसन ने चुना, रुक पर अटैक बना। और जरा हम अगर गेम में कैलकुलेशंस करें तो एक दो तीन चार पाँच पॉन्स ब्लैक के पास, एक दो तीन चार पाँच पॉन्स ही वाइट के पास है। क्वीन के सामने दो रुक मान लेते हैं और नाइट के सामने नाइट, एक पॉइंट की लीड यहाँ रापोर्ट के पास है और मेरे ख्याल से मेंटेन भी रहती रुक्स की बैटरी, मेरे मुझे तो ऐसा लगता है कि वेट कर रही होती। यहाँ जी पॉन अगर आगे पुश होगा, अगले मूव में इस एच पॉन को एक कदम और आगे पुश कर दो। खैर ऐसा कुछ हुआ नहीं था। यहाँ खेला गया फ्रॉम here रुक ई फाइव और फ्रेंड्स रुक के ई फाइव स्क्वायर पर आने के बाद अगर मैं आपसे कहूँ कि कुछ प्रॉब्लम्स आ चुकी है इस गेम में तो क्या आपको यकीन होगा? आप कहेंगे कि यहाँ डी फाइव पॉन पर रुक और नाइट से अटैक बन रहा है, मूव भी परफेक्ट है, तो क्या रुक का इस स्क्वायर पर जाना भी ठीक रहता? खैर जो भी होता, लेकिन पहले खेला गया एफ फोर, रुक टेक्स डी फाइव होना ही था, क्वीन पर अटैक बना, लेकिन ये क्वीन गई ई टू स्क्वायर पर। और फ्रेंड्स अब यहाँ प्रॉब्लम शुरू होती है। आप यहाँ ये चेकमेटिंग थ्रेट ज़रूर देख रहे होंगे। Magnus Carlsen ने डायरेक्टली चेकमेट की थ्रेट दी है। ऑब्वियस है कि रुक टेक्स डी सिक्स जैसे नाइट लिया जाए, क्योंकि नाइट अनडिफेंडेड हो चुका था, तो क्वीन ई एट चेक और वो मेट होगी। तो Magnus Carlsen ने इस गेम को बिल्कुल सेफली खेला है। तो करना क्या चाहिए था? Best option was rook A seven, rook को सेवन्थ रैंक में रखना चाहिए था। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, अभी इस मूव को अगर मान लो चेक आती भी है तो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएंगी। खैर मैं चलता हूँ गेम पर। यहाँ खेला गया एच सिक्स। सोचा यही रापोर्ट ने कि कार्लसन जब भी ये चेक देंगे तो उनका किंग भागकर एक कॉर्नर में पहुंच जाएगा and that would be it, और रुक पर नाइट का डिफेंस है ही, गेम मैनेज हो चुकी होगी। लेकिन फाइनल मूव यहाँ पर Magnus Carlsen का था क्वीन ई सिक्स चेक, और यहाँ इस मूव के बाद Richard Rapport को रिजाइन करना पड़ गया। क्यों रिजाइन करना पड़ा? पहले तो चेक से बचना है, और वैसा रुक बीच में लग नहीं सकता, अदरवाइज वैसे प्रॉब्लम्स है। रुक ठीक है, नाइट पर डिफेंस है, लेकिन चलो ये किंग एच सेवन जैसी ऑप्शन चुनी भी गई। तो अगला मूव क्या आएगा? अगला मूव आएगा नाइट मैन्यूवर का, नाइट ई एट। और यहाँ पहले तो रुक पर अटैक है, पहले रुक बचाओ और उसके बाद ये फॉक कैसे बचोगे? बहुत कुछ बचना होगा यहाँ इस गेम में। अगर मान लेते हैं कि रुक को मूव किया गया तो फिर अपने तरह की चेकमेट ही हो जाएगी। खैर फ्रेंड्स, मुझे काफ़ी अच्छी गेम लगी, उम्मीद है आप सभी लोगों को भी जरूर पसंद आई होगी। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल Chess Guru को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.